डियर स्टूडेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको class 7th ncert maths exercise 2.1, जो कि हमारी सेकंड चैप्टर की फर्स्ट एक्सरसाइज है, चैप्टर का नाम है हमारा फ्रैक्शन एंड डेसिमल। तो इस चैप्टर में हमने मेनली किस बारे में स्टडी करना है, फ्रैक्शंस और डेसिमल्स के बारे में, कि उनको कैसे हम सॉल्व कर सकते हैं फ्रैक्शंस को और डेसिमल्स को, वो हम स्टडी करेंगे। तो फर्स्ट एक्सरसाइज में है हमारे फ्रैक्शंस, ठीक है। तो फ्रैक्शंस को कैसे प्लस माइनस हम कर सकते हैं, तो वो हमें इस एक्सरसाइज में मेनली पढ़ना है। तो फर्स्ट क्वेश्चन आप देखें सॉल्व, तो इसको हमें सॉल्व करना है। अब आपको देखना है कि फ्रैक्शंस को अगर हमें प्लस या माइनस करना है तो हमें एलसीएम का यूज करना पड़ता है, ठीक है। तो एलसीएम के साथ हम इनको प्लस या माइनस करेंगे। जैसे यहाँ पे फर्स्ट है 2 एंड सेकंड है थ्री बाई फाइव और इनको करना है हमें माइनस। अब फर्स्ट वाले के नीचे कुछ नहीं है तो डिनोमिनेटर हम 1 लगा देंगे यहाँ पे। अब आप देखें 1 और 5 का हमें लेना है एलसीएम। जब आपको कुछ शॉर्ट मेथड भी इसमें ध्यान रखने हैं, जैसे यहाँ पे 1 है और 5 है, तो इस केस में आपको एलसीएम निकाल के देखने की जरूरत नहीं है। जहां पे एक डिनोमिनेटर 1 हो और दूसरा कोई अदर नंबर हो तो वही एलसीएम होता है, ठीक है। तो 5 ही एलसीएम आएगा। अगर आप इस तरह से निकाल के भी देखते हैं तो आपको 5 ही मिलेगा। अब आपने क्या करना है, यहां से इस डिनोमिनेटर की टेबल में देखना है कि ये कितने पे आता है। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो 1 की टेबल में 5 जो है वो 5 पे आता है और जितने पे आता है उसकी मल्टीप्लाई ऊपर न्यूमरेटर के साथ आपने कर देना है। तो 1 5 जा 5, तो 5 2 जा 10 माइनस 5 की टेबल में 5 कितने पे आएगा, 1 पे, तो सेम एज इट इज ऊपर वाला वर्ड जो है 3 एज इट इज नीचे आ जाएगा। अब ये आ जाएगा सेवन बाई फाइव, ठीक है, सिंपल है ना। नेक्स्ट आप देखें सेम वे में इसको सॉल्व करना है आपने, डिवाइड बाय 1 लगाएंगे तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, 1 और 8 है तो एलसीएम 8। अब 1 की टेबल में 8 कितने पे आएगा, 8 पे ही आएगा, तो 8 की 4 से मल्टीप्लाई, 8 4 जा 32 प्लस 8 8 सेम हो तो ऊपर वाला एज इट इज 7। अब इनको प्लस कर देते हैं, कितना आएगा 39 बाई 8, ठीक है। यहां पे अगर आप देखें तो यहां पे एलसीएम जो है वो सीधा होगा सेवन फाइव जा थर्टी फाइव। ऐसा क्यों? क्योंकि अगर दो नंबर को प्राइम हो, को प्राइम का मतलब होता है जो नंबर्स किसी भी सेम टेबल में नहीं आते हैं, ठीक है। जैसे बहुत से एग्जांपल हैं ऐसे, जैसे 5 और 9 है तो ये 9 3 और 9 की टेबल में आएगा, 5 सिर्फ 5 की टेबल में आएगा, दोनों कॉमन किसी टेबल में ना आए उनको बोला जाता है को प्राइम नंबर्स। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो ये दोनों के दोनों को प्राइम नंबर है, किसी भी सेम टेबल में नहीं आते। इस केस में एलसीएम क्या होता है, इन दोनों की मल्टीप्लीकेशन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव, ठीक है। अब आपने देखना है 5 की टेबल में 35 कितने पे आता है, 7 पे, तो 7 पे आता है तो 7 की मल्टीप्लाई सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन प्लस 7 की टेबल में 35 कितने पे आता है, 5 पे, तो 5 टू जा 10, तो आंसर आ जाएगा 21 प्लस 10 31 बाई 35, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट करते हैं nine by eleven, four by eleven, जहां पर डिनोमिनेटर सेम हो तो वहां पे हमें एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है, डायरेक्ट हम इनको सॉल्व कर सकते हैं। एलसीएम की जगह पे नीचे डिनोमिनेटर सेम आएगा 11 11 11, ऊपर वालों को सॉल्व कर दो 9 माइनस 4 5, ठीक है। तो ये मैंने कुछ आपको शॉर्ट मेथड्स भी बताए, तो वो भी आप ध्यान रख सकते हैं। नेक्स्ट पार्ट है इसके फिफ्थ सिक्स सेवन, तो उसको करते हैं।
नेक्स्ट पार्ट देखो आप, fifth seven by ten, two by five, three by two. अब इसमें आप देखें न्यूमरेटर जो है वो अलग-अलग है, सॉरी डिनोमिनेटर अलग है, तो इसमें भी एक शॉर्ट मेथड आप यूज कर सकते हैं, बिना एलसीएम निकाले कैसे करेंगे। यहाँ पे आप देखें अगर एक से ज्यादा हमारे पास डिनोमिनेटर है तो आपने क्या करना है, सबसे बड़ा देखो पहले, सबसे बड़ा कौन है इनमें, सबसे बड़ा है टेन। अब इसको आप देखें कि ये क्या बाकी दोनों की टेबल में आता है, तो यहाँ पे बिल्कुल टेन जो है वो फाइव की टेबल में भी आता है, टू की टेबल में भी आता है, तो इस तरह के केस में यही एलसीएम होता है, ठीक है, टेन। अगर आपको ये मेथड याद नहीं रहते हैं तो आपने इस वे में एलसीएम निकाल के देख लेना है, तब भी एलसीएम टेन ही मिलेगा आपको, ठीक है। तो ये जो है शॉर्ट कुछ मेथड्स होते हैं, इसको ध्यान रख के आप और ज्यादा फास्ट और एक्टिव बन सकते हैं मैथ में। तो यहाँ पे आप देखें टेन एलसीएम क्यों लिया हमने, उसका कारण दोबारा रिपीट करते हैं। सबसे पहले हमने नोट किया सबसे बड़ा था टेन और वो बाकी दोनों की टेबल में आ रहा था, फाइव की टेबल में भी आता है, टू की टेबल में भी आता है, इसीलिए यही एलसीएम इसका आएगा, ठीक है। अब टेन की टेबल में टेन कितने पे आता है, वन पे, तो वन सेवन जा सेवन, प्लस फाइव की टेबल में टेन कितने पे आता है, टू पे, तो टू टू जा फोर, प्लस टू की टेबल में टेन कितने पे आता है, फाइव पे, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ठीक है। अब इनको हम प्लस कर देंगे तो आंसर आ जाएगा seven four eleven, eleven twenty six divide by ten, ठीक है। आगे ये टू की टेबल में कैंसिल भी हो सकता है अगर आप चाहें तो, तो टू फाइव जा टेन, टू थर्टीन, तो थर्टीन बाई फाइव। और आप चाहें तो इसको मिक्स्ड फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं, ठीक है। एक चेंज करके मैं आपको दिखा देता हूं। मिक्स्ड फ्रैक्शन में चेंज करने के लिए आपको इस तरह से डिवाइड करना पड़ेगा इसको। फाइव की टेबल में फाइव टू जा टेन, थ्री बच जाएगा। तो इसको हम किस तरह से लिखते हैं, जो आंसर होता है उसको पहले, फिर जो रिमाइंडर वो ऊपर और ये नीचे, टू थ्री बाई फाइव, ठीक है, इस तरह से। अब नेक्स्ट ये जो स्टेटमेंट है वो है मिक्स्ड फ्रैक्शन वाली। तो पहला हमारा जो काम होगा वो होगा मिक्स्ड फ्रैक्शन को नॉर्मल करने का, सिंपल करने का। तो इसको करना कैसे, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई और ये प्लस थ्री टू जा six plus two eight divide by three, plus यहाँ पे थ्री टू जा six plus one seven divide by two, ठीक है। अब इनको सेम हम सॉल्व करेंगे। यहाँ पे अगर आप देखें ये दोनों को प्राइम नंबर हैं। को प्राइम नंबर मैंने बताया था जो किसी भी एक सेम टेबल में नहीं आते हैं वन को छोड़ के। तो थ्री टू जा सिक्स, ये इसका एलसीएम है। थ्री की टेबल में सिक्स कितने पे आता है, टू पे, तो टू एट जा सिक्सटीन प्लस टू की टेबल में सिक्स कितने पे आता है, थ्री पे, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन। अब इनको प्लस कर देंगे, six plus one seven, two plus one three, thirty seven by three. इसको भी आप मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में एट टू जा sixteen plus one seventeen divide by two minus eight three जा twenty four plus five twenty nine divide by eight. अब आप देखें जो बड़े वाला नंबर है एट, वो छोटे वाले की टेबल में आ रहा है, टू फोर जा एट, तो बड़े वाला ही एलसीएम होगा एट। अब टू की टेबल में एट कितने पे आता है, फोर पे, फोर सेवनटीन 68 माइनस एट की टेबल में एट, वन पे, तो यहाँ आ जाएगा 29। अब माइनस करेंगे 18 में से 9, 9, यहाँ बच जाएगा 5 में से 2, 3, डिवाइड बाय 8। इसको भी आपने मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर देना है, ठीक है। इसके बाद है नेक्स्ट सेकंड, सेकंड में आप देखें arrange the following in descending order. अब डिसेंडिंग ऑर्डर क्या होता है? दो ऑर्डर होते हैं हमारे पास, ascending and descending. Descending order होता है सबसे बड़ा पहले, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ठीक है, उतरते क्रम में जिसको बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। असेंडिंग होता है चढ़ते क्रम में, डिसेंडिंग होता है उतरते क्रम में। पहले सबसे बड़ा, फिर उससे छोटा, फिर उससे छोटा, ठीक है, ज्यादा से कम की तरफ। अब यहां पे अगर हमारे पास हमें यह बताना है कि कौन बड़ा है कौन छोटा है, कंपेयर करना है, तो डिनोमिनेटर सेम होना जरूरी है। तो डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए आपको लेना है एलसीएम, ठीक है। अब एलसीएम हम कैसे लेंगे, इन तीनों का आपने एलसीएम लेना है, ठीक है। एलसीएम हम यहां पे निकालते हैं इस तरफ, 9, 3 एंड 21, ठीक है। कॉमा यूज कर सकते हैं यहाँ पे, या फिर डैश का भी यूज कर सकते हैं, आपकी मर्जी है, कोई दिक्कत नहीं है। 3 के टेबल में तीनों आते हैं, 3 पे कैंसिल करते हैं, 3 3 जा 9, 3 1 जा 3, 3 7 जा 21। ये दोनों को प्राइम आ चुके हैं। तो बहुत से बच्चों को ये सिखाया जाता है भाई पहले इसको 3 पे करो, फिर 7 पे करो, 1 लेके आओ, ऐसा नहीं है। जब ये को प्राइम आ जाए सारे नंबर, को प्राइम मीन्स सेम टेबल में ये नहीं आते हैं, तो बस इतना ही करना होता है। अब इन सबको मल्टीप्लाई कर दीजिए, 3 मल्टीप्लाई, फिर ये 3 मल्टीप्लाई, 1 मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, 7, 3 3 जा 9, 7 जा 63, तो इनका एलसीएम जो है वो है 63। अब आप देखें 9 की टेबल में 63 कितने पे आएगा, 9 7 जा 63 होता है, तो आप देखें 7 पे आता है तो 7 2 जा 14। फिर कॉमा ही यूज करना है आपने, कंपेयर करने के लिए कॉमा यूज करेंगे हम, प्लस माइनस नहीं कर रहे हैं इनको, सिर्फ कंपेयर कर रहे हैं। 3 की टेबल में ये कितने पे आएगा, देखो 3 2 जा 6, 3 1 जा 3, 21 पे, तो 21 की 2 से करेंगे 42, फिर कॉमा लगाएंगे, 21 की टेबल में 63 कितने पे आएगा, 3 पे, तो 3 8 जा 24। अब हम आसानी से इनको कंपेयर कर सकते हैं कि कौन इनमें बड़ा है कौन इनमें छोटा है। अब देखो सबसे बड़ा कौन है इन तीनों में, 42, 42 के बिल्कुल ऊपर कौन है, 2/3। तो descending order D O, descending order आपने पूरा लिखना है इसको। डिसेंडिंग ऑर्डर क्या हो जाएगा, 42 सबसे बड़ा है इनमें, तो इसके बिल्कुल ऊपर जो था 2/3, इसको पहले लिखेंगे फिर कॉमा। अब 42 के बाद 24, 24 के बिल्कुल ऊपर है 8/21, और सबसे छोटा कौन है इनमें 14, तो ये आ जाएगा 2/9। ठीक है, बात समझ आ रही है। ऐसे ही हम नेक्स्ट करके देखते हैं। नेक्स्ट जो हमारे नंबर है उनका पहले हम एलसीएम निकालेंगे, 5, 7 और 10। वैसे तो हाँ जी इस करते हैं हम 70 आ जाएगा वैसे तो, 5 सेवन और टेन। अब ये दोनों फाइव के टेबल में आते हैं, फाइव वन जा five, seven as it is, five to जा टेन। अब ये कोप्राइम है ना नंबर सारे, कोई भी अब सेम टेबल वाला नहीं है, तो फाइव मल्टीप्लाई वन करने की जरूरत नहीं है, सेवन मल्टीप्लाई टू, तो फाइव टू जा टेन, सेवन जा सेवेंटी, सेवेंटी एलसीएम आ गया। तो इनका एलसीएम हम लेंगे सेवेंटी। अब आप देखें फाइव की टेबल में सेवेंटी कितने पे आएगा, ठीक है, ये आएगा फोर्टीन पे, क्योंकि फोर्टीन फाइव जा सेवेंटी होता है, तो फोर्टीन पे आता है, तो फोर्टीन की वन से करेंगे, फोर्टीन वन जा फोर्टीन। अब आप देखें सेवन की टेबल में सेवेंटी कितने पे आता है, टेन पे, टेन थ्री जा थर्टी। फिर आप देखें टेन की टेबल में सेवेंटी कितने पे आएगा, सेवन पे, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन। अब सबसे बड़ा कौन है इन तीनों में, फोर्टी नाइन। फोर्टी नाइन के बिल्कुल ऊपर कौन है, सेवन बाई टेन, तो ये हम सबसे पहले लेंगे seven by ten descending order. तो सेवन बाई टेन के बाद फोर्टीन के बाद आता है थर्टी, तो थर्टी के ऊपर है थ्री बाई सेवन। फिर आप देखें फोर्टीन लास्ट में तो वन बाई फाइव, तो ये बन गया आपका डिसेंडिंग ऑर्डर। ठीक है, बात समझ आ रही है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट थर्ड क्वेश्चन में आप देखें जो स्टेटमेंट है उसमें हमें ये एक स्क्वायर दिया गया है जिसको मैजिक स्क्वायर भी बोला जाता है। अब हमें ये चेक करना है कि क्या ये मैजिक स्क्वायर है या नहीं है। उसके लिए स्टेटमेंट में बताया गया कि एक मैजिक स्क्वायर में क्या-क्या खासियत होती है कि हर एक रो, कॉलम और डायगोनल का सम जो है वो इक्वल होता है। ठीक है, तो हमें टोटल एट सम्स करने हैं, थ्री रोज हैं, यहाँ पे रो होता है इस तरह से, ठीक है, रो वन, ये है रो टू, ये है रो थ्री, ठीक है, रो होती है इस तरह से, ठीक है, ये वाली जो रो है इनका हमें सम निकालना है। फिर कॉलम होते हैं अप डाउन, ये है सी वन, ये है सी टू और ये है सी थ्री, और डायगोनल होते हैं इस तरह से, ये वाला डायगोनल और ये वाला डी वन डी टू, इसको हम नाम देते हैं, ठीक है, शॉर्ट फॉर्म में। अब हम सबसे पहले स्टार्ट करते हैं आर वन से, sum of row one, sum of row one, ठीक है, तो रो वन का सम कितना आ जाएगा, four by eleven plus nine by eleven plus two by eleven. तो यहां लिखेंगे हम four by eleven plus nine by eleven plus two by eleven. अब यहां पे एक तो हमारे लिए आसानी क्या है कि सबका डिनोमिनेटर सेम है, ठीक है, तो अगर डिनोमिनेटर सेम हो तो कोई आपको एलसीएम निकालने की जरूरत नहीं है। आपको क्या करना है, सीधा नीचे तो लिखना है एलसीएम इलेवन, ठीक है, ऊपर वालों को डायरेक्ट सॉल्व करना है, जैसे four plus nine thirteen plus two fifteen, तो फर्स्ट वाले का आंसर आ गया फिफ्टीन बाय इलेवन। थोड़ा हमने छोटा लिख दिया इसको, थोड़ा लार्ज करके लिखते हैं ताकि आपको क्लियरली विजिबल हो पाए, ठीक है, तो fifteen by eleven R one आ गया। अब are to निकालते हैं, are to कितना आएगा, are to में देखें क्या है, three by eleven, five by eleven, seven by eleven, तो यहां हम लिखेंगे three by eleven plus five by eleven plus seven by eleven. अब नीचे तो इलेवन ही आएगा, ऊपर क्या आएगा three plus five, eight plus seven, fifteen, तो ये भी सेम आ गया, ठीक है। अब देखते हैं आर थ्री, रो थ्री, रो थ्री में आप देखें eight by eleven, one by और six by eleven, eight by eleven plus one by eleven plus six by eleven, तो इनका एलसीएम भी इलेवन और eight plus one nine plus six fifteen, तो ये भी सेम आ चुका है। फिर हम आते हैं कॉलम्स पे, सी वन, तो सी वन कितना आएगा, सी वन है कॉलम वन है ये, तो four by eleven, three by eleven, eight by eleven, four by eleven plus three by eleven plus eight by eleven, तो ये आ जाएगा इलेवन नीचे, यहाँ पे four plus three seven plus eight fifteen, ये भी सेम आ गया। फिर हम देखते हैं सी टू, ठीक है, सी टू में आप देखें column two nine by eleven, five by eleven, one by eleven, तो इसको लिखेंगे nine by eleven plus five by eleven plus one by eleven, तो ये भी आ जाएगा फिफ्टीन बाई इलेवन, ये भी सेम आ गया। अब हम देखते हैं नेक्स्ट, लास्ट जो बचा है हमारा C three, C three column three, column three है two by eleven plus seven by eleven plus six by eleven, तो इनका कितना आएगा two plus seven nine plus six fifteen by eleven, ये तो सारे ही सेम आते जा रहे हैं। अब हम देखते हैं डायगोनल वन, ठीक है, डी वन डायगोनल वन, आप पूरा भी यहाँ पे लिख सकते हैं डायगोनल वन, डायगोनल वन होगा four by eleven, five by eleven, six by eleven, four by eleven plus five by eleven plus six by eleven, तो six plus four ten five fifteen by eleven, ये भी सेम आ गया। तो डी टू हम देखते हैं अब, डी टू में आप देखेंगे इस तरह से इस क्रॉस में two by eleven, five by eleven, eight by eleven, two by eleven plus five by eleven plus eight by eleven, अब इनको प्लस कर दीजिए तो ये भी आ गया फिफ्टीन बाई इलेवन, तो ये तो सारे ही सेम आ गए, तो सारे सेम है, इसका मतलब क्या है, yes this is a magic square. यहां लिखेंगे हम yes this is a magic square, ठीक है, इस तरह से आपको इसको करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं। नेक्स्ट फोर्थ में आप देखें, a rectangular sheet of paper is twelve one by two centimetre long, length भी हमें गिवन है, and ten two by three centimetre wide, तो लंबाई और चौड़ाई हमें गिवन है, length and breadth of a rectangular sheet, ठीक है, रेक्टेंगल होता है जिसके सामने वाली साइडें इक्वल होती हैं, and all of the angles are of 90 degree. तो यहां पे हम लिखेंगे ट्वेल्व वन बाई टू और ब्रेड्थ कितनी है टेन टू बाई थ्री, ठीक है, तो ये इस तरह से है और सेंटीमीटर्स में यूनिट है वो आप लिख सकते हैं यहाँ पे। अब इसको हम सॉल्व कर देते हैं, ट्वेल्व टू जा twenty four plus one twenty five by two centimetre, ये तो लेंथ है, इसको सॉल्व करते हैं, टेन थ्री जा thirty plus two thirty two by three, तो इसकी जगह हम यूज करेंगे थर्टी टू बाई थ्री, इसकी जगह हम यूज करेंगे ट्वेंटी फाइव बाई टू, ठीक है। तो अब हम देखते हैं, फर्स्ट हम इसको स्टेटमेंट बना के करेंगे कि length of rectangular sheet, इसको शॉर्ट में लिख देते हैं रेक्टेंगुलर शीट। लेंथ गिवन है हमें, कितनी है लेंथ, 25 बाई 2 सेंटीमीटर। ठीक है, डायग्राम बना के करेंगे तो ज्यादा अच्छे मार्क्स आते हैं, ठीक है, क्लियरली टीचर को समझ आएगा। उसके बाद लिखेंगे विड्थ या फिर breadth, width of rectangular sheet. Rectangular sheet की विड्थ कितनी है, 32 बाई 3 सेंटीमीटर। अब जो हमें निकालने के लिए कहा गया है वो है पेरीमीटर। पेरीमीटर निकालने के लिए रेक्टेंगल के पेरीमीटर का फॉर्मूला आता है 2 मल्टीप्लाई एल प्लस बी। ठीक है, अगर कई बार किसी बच्चे को फॉर्मूला नहीं याद रहता है तो उस केस में आपने याद रखना है पेरीमीटर का मतलब होता है सम ऑफ ऑल साइड। अगर आपको पेरीमीटर का फॉर्मूला नहीं याद है तो आप सारी साइडों को प्लस कर दो, चारों की चारों साइडों को, तब भी आंसर सेम आएगा। ठीक है, बात समझ आ रही है? तो हम फॉर्मूले से करते हैं। ठीक है, तो यहां पे लिखते हैं हम पेरीमीटर ऑफ रेक्टेंगुलर शीट, पूरा लिखना है आपने। तो यहां पे फॉर्मूला होगा 2 इंटू एल प्लस बी। अब फॉर्मूले में एल की जगह, लेंथ की जगह रखेंगे 25 बाई 2 प्लस ब्रेड्थ की जगह रखेंगे 32 बाई 3। अब मल्टीप्लाई तो 2 से हम कर देंगे, लेकिन पहले अंदर ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करना पड़ेगा, एलसीएम लेके सॉल्व करेंगे इसको। तो यह आएगा 2 मल्टीप्लाई, इनका एलसीएम कितना आएगा, एलसीएम आएगा 3 टू जा 6। अब यहां पे देखें 2 की टेबल में 6 कितने पे आता है, 3 पे, तो 3 की 25 से मल्टीप्लाई करेंगे 75 प्लस 3 की टेबल में 6 कितने पे आता है, 2 पे, 2 के मल्टीप्लाई 32 से 64। अब इनको प्लस करते हैं और यहां सॉल्व करते हैं इसको, तो 2 मल्टीप्लाई 75 प्लस 64, 5 प्लस 4 9, 7 प्लस 6 13, डिवाइड बाय 6। अब 2 की टेबल में ये कैंसिल हो रहा है, 2 वन जा 2, 2 3 जा 6, ठीक है, तो यहां पे आंसर आ जाएगा आपका 139 डिवाइड बाय 3 सेंटीमीटर। अब आप चाहें तो इसको मिक्स फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन, मेन था पेरीमीटर, तो पेरीमीटर निकालने के लिए 2 इंटू एल प्लस बी। ठीक है, इस तरह से करना है। नेक्स्ट करते हैं, नेक्स्ट फिफ्थ में आप देखें find the perimeter of, first है ट्रायंगल ए बी ई। तो इस डायग्राम में हमारे पास दो हिस्से बने हुए हैं, एक है ऊपर ट्रायंगल ए बी ई, दूसरा है बी, यहां पे आएगा सी डी और ई। ठीक है, बी सी डी ई, बात समझ आ रही है। अब हमें करना क्या है, पहले हमें ए बी ई ऊपर वाली जो ट्रायंगल है इसका पेरीमीटर निकालना है, फिर हमें क्या करना है, the rectangle B C D E in this figure. तो बी सी डी ई ये वाली है, बी सी डी ई, इस ट्रायंगल का भी निकालना है। फिर हमें बताना है हुज पेरीमीटर इज ग्रेटर, किसका पेरीमीटर ज्यादा है। तो ये तीन काम हमें करने हैं। फर्स्ट है ट्रायंगल का पेरीमीटर, तो उसके लिए आपको फॉर्मूला याद रखना है सम ऑफ ऑल साइड। ठीक है, अब फर्स्ट साइड इसकी है फाइव बाई टू, ये सिंपल है। यहां पे ये मिक्स फ्रैक्शन में है तो इसको सॉल्व कर लेते हैं, फाइव थ्री जा fifteen plus three eighteen by five. यहां पे इसको सॉल्व कर लेते हैं, फोर टू जा एट प्लस थ्री इलेवन बाई फोर। ठीक है, अब आपको यहां लिखना है First part, perimeter of triangle A B E is equal to, तो फर्स्ट साइड आप देखें यहाँ पे क्या है, five by two plus second side eighteen by five plus third side eleven by four. अब हमें निकालना है इनका एलसीएम, तो एलसीएम निकालते हैं। एलसीएम वैसे तो आ जाएगा मेरे ख्याल से twenty two five four, two की टेबल में टू वन जा टू, फाइव टू टू जा फोर, सारे कोप्राइम नंबर हैं, तो ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई वन लिखने की जरूरत नहीं है, फाइव मल्टीप्लाई टू, टू फाइव जा टेन, टू जा ट्वेंटी, तो इनका एलसीएम आ जाएगा आपके पास ट्वेंटी। अब आप देखें टू की टेबल में ट्वेंटी कितने पे आता है, टेन पे, तो टेन फाइव जा फिफ्टी प्लस फाइव की टेबल में ट्वेंटी कितने पे आता है, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फोर को एटीन से करेंगे सेवेंटी टू प्लस फोर ट्वेंटी कितने पे आता है, फाइव पे, फाइव की इलेवन से करेंगे फिफ्टी फाइव, तो इनको कर देते हैं प्लस जीरो टू फाइव सेवन हो जाएगा, फिर five plus five ten plus seven seventeen, one seventy seven by twenty centimetre. तो ये तो आ गया हमारा फर्स्ट, ठीक है। ऐसे ही हम सेकंड करेंगे। सेकंड वाले में आप देखें रेक्टेंगल है, तो रेक्टेंगल का फॉर्मूला मैंने आपको बताया था two into L plus B, ठीक है। तो हम यूज करेंगे two into L plus B, तो यहां पे आ जाएगा second part eight, perimeter of rectangle, rectangle लिख लेना आपने बी सी डी ई, तो इसका पेरीमीटर क्या आएगा, two multiply L plus B, formula होता है two into L plus B, ये फॉर्मूला आपने यूज करना है। तो यहां पे टू इंटू एल लेंथ कितनी है, लेंथ ये वाली है, ठीक है, बी ई, तो ये है eleven by four plus breadth है सेवन बाई सिक्स। तो अब इसको करते हैं टू मल्टीप्लाई, इनका लेते हैं एलसीएम, फोर और सिक्स का एलसीएम कितना आएगा, इस तरह से आपने निकालना है इसको, फोर और सिक्स, टू की टेबल में टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, को प्राइम आगे हैं, टू टू जा फोर, थ्री जा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व एलसीएम आ जाएगा इसका। अब फोर की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, थ्री पे आता है ना, तो थ्री इलेवन को करेंगे थर्टी थ्री प्लस सिक्स की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, टू पे, सिक्स टू जा ट्वेल्व, तो टू सेवन जा फोर्टीन, ठीक है। ये आ जाएगा टू मल्टीप्लाई, अब इसको प्लस करो, three plus four seven, three plus one four divide by twelve है, तो इसको कैंसिल कर दो, टू वन जा टू, टू सिक्स जा ट्वेल्व, ठीक है। तो आंसर आ गया हमारा फोर्टी सेवन बाई सिक्स। अब हमारा काम क्या है कि इनको हमें कंपेयर करना है आपस में कि कौन इनमें से बड़ा है कौन छोटा है। तो उसके लिए हमारे पास क्या मेथड है, एलसीएम मेथड। तो हम यहाँ पे करते हैं हु इज ग्रेटर, तो वो चेक करने के लिए यहाँ पे आप देखें 177, ये थर्ड पार्ट है हमारा। वैसे थर्ड यहाँ पे लिखा तो नहीं हुआ, सीधा पूछा गया हु इज ग्रेटर, तो हम डायरेक्ट इसको सॉल्व करते हैं 177 बाई ट्वेंटी, और दूसरी स्टेटमेंट है हमारी 47 बाई सिक्स, ठीक है, 47 बाई सिक्स।
अब आप देखें यहाँ पे इनका एलसीएम कितना आएगा, तो एलसीएम इनका आएगा 20 और 6 का, 2 की टेबल में कैंसिल करो, 2 टेन जा ट्वेंटी, टू थ्री जा सिक्स। अब को प्राइम नंबर आ गए हैं तो टू ट्वेंटी सिक्सटी, तो एलसीएम आ गया इनका, कोमा लगा सकते हो आप या फिर सीधा खाली छोड़ दो 60। अब 20 की टेबल में 60 कितने पे आता है, ट्वेंटी थ्री जा थ्री पे, तो थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, थ्री सेवन जा twenty one plus two twenty three, three one जा थ्री प्लस टू फाइव। अब यहाँ पे 6 की टेबल में 60 आता है 10 पे, तो ये आ जाएगा 470। अब आप देख सकते हैं कौन बड़ा है दोनों में से, 531 या 470, तो 531 बड़ा है तो ये वाला ग्रेटर है। अब इसके ऊपर कौन है, 177। 177 किसका पेरीमीटर है, ट्रायंगल का, तो हम यहाँ पे आंसर देंगे perimeter of triangle A B E is greater. ठीक है, तो ये इसका आंसर आएगा। और ये जो आंसर आए थे हमारे, तो इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में भी चेंज कर सकते हैं। ठीक है, इसका अगर आप मिक्स फ्रैक्शन बनाएंगे तो इसका मिक्स फ्रैक्शन बनेगा eight into seventeen by twenty. ठीक है, तो ये भी आप बना के लिख सकते हैं, क्योंकि आंसर्स में पीछे मिक्स फ्रैक्शन में गिवन होता है तो बच्चे बहुत से कंफ्यूज हो जाते हैं कि हमारा आंसर तो ये आ रहा है, पीछे ये आ रहा है, तो ऐसा कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। इसको आप मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हैं। इसको अगर आप चेंज करेंगे तो ये बन जाएगा seven five by six centimetre. ठीक है, तो ये था आपका फिफ्थ क्वेश्चन। नेक्स्ट देखते हैं, इसमें आप देखें साह-, अ, Salil, sorry, Salil wants to put a picture in a frame. Salil जो है वो क्या करना चाहता है, एक पिक्चर को एक फ्रेम के अंदर लगाना चाहता है। The picture is seven three by five centimetre wide. Picture की जो चौड़ाई है वो हमें गिवन है। To fit in the frame the picture can not be more than seven three by ten centimetre. तो क्या हमें बताया गया कि पिक्चर जो है वो इतनी वाइड है, अगर आपको उस फ्रेम में लगाना है तो पिक्चर इससे ज्यादा बड़ी नहीं होनी चाहिए। तो how much should the picture be trimmed, कितना उस पिक्चर को ट्रिम किया जाएगा, साइडों से काटा जाएगा, वो हमें बताना है, कितनी उसकी वेट। मान लीजिए ये फ्रेम है, ठीक है, इसकी चौड़ाई यहां से लेके यहां तक जो है वो है फ्रेम की चौड़ाई सेवन थ्री बाई टेन, लेकिन पिक्चर जो है वो इतनी चौड़ी है, ठीक है, तो इसकी चौड़ाई ज्यादा इसमें तो फिट आएगी नहीं, तो इसके हिसाब से इसको कट करना पड़ेगा। तो कितना कट करना पड़ेगा वो हमें बताना है। तो उसके लिए हमें ये लेंथ गिवन है, तो हम क्या करेंगे, जितनी ज्यादा पिक्चर बड़ी है इसमें से इसको माइनस कर देंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है, कि कितना उसको काटना पड़ा। तो यहां पे पहले हम लिखते हैं विड्थ ऑफ पिक्चर, पिक्चर की विड्थ कितनी है, तो वो है seven into three by five. तो इसको सॉल्व कर देते हैं, फाइव थ्री फाइव सेवन जब सेवन, फाइव सेवन जब thirty five plus three thirty eight by five centimetre. ठीक है, अब आप देखें यहां पे क्या करेंगे हम, जो विड्थ है फ्रेम की, विड्थ ऑफ फ्रेम, फ्रेम की विड्थ कितनी है, तो वो है सेवन थ्री बाई टेन। तो ये हो जाएगा सेवन टेन जा seventy plus three, seventy three by ten centimetre. अब हमें क्या करना है, हमें बताना है कि कितना इस पिक्चर को ट्रिम करना पड़ेगा अगर इस फ्रेम में हमें इसको फिट करना है तो। तो हम यहां पे लिखेंगे width of picture to be trimmed, या फिर हाँ विड्थ, यहां पे आप लिख सकते हैं width of picture to be trimmed, कितनी पिक्चर ट्रिम करनी पड़ेगी, तो thirty eight by five minus seventy three by ten. ठीक है, अब यहां पे आप देखें इनका हमें लेना पड़ेगा एलसीएम, तो एलसीएम आएगा टेन। क्यों आएगा टेन? क्योंकि फाइव की टेबल में टेन आता है, तो फाइव की टेबल में टेन कितने पे आता है, टू पे, तो टू की मल्टीप्लाई थर्टी एट से करेंगे, ये कितना आ जाएगा, टू एट जा sixteen, seventy six minus ten ten same है तो सेवेंटी थ्री एज it is, तो आंसर आ जाएगा हमारा थ्री बाई टेन सेंटीमीटर। तो ये जो एक्स्ट्रा हिस्सा है पिक्चर का वो कितना है, three by ten centimetre. Next करते हैं, है seventh question, Ritu ate three by five part of an apple. एक एप्पल के देखो कितना हिस्सा उसने खाया है, थ्री बाई फाइव। इसका मतलब क्या है कि टोटल अगर पांच हिस्से हों तो पांच में से तीन हिस्से जो हैं वो खा लिए एप्पल के रितु ने। And the remaining apple was eaten by her brother Somu, और जो बचा हुआ एप्पल था वो उसके भाई को उसने दे दिया सोमू को। How much part of the apple did Somu ate, Somu ने कितना हिस्सा एप्पल का खाया है वो हमें बताना है। अब आप देखें जो रितु ने खाया वो है थ्री बाई फाइव, तो इसका मीनिंग मैंने आपको समझाया कि एप्पल के फाइव पार्ट्स किए गए, उसमें से थ्री पार्ट्स जो हैं रितु ने खाए, तो सोमू ने कितने खाए, टू पार्ट्स। ठीक है, अब ये आपने वर्बली तो समझ लिया, इसको हम एक्सप्लेन करते हैं कैसे। सबसे पहले हम लिखेंगे part of apple of apple eaten by Ritu, Ritu ने कितना खाया, थ्री बाई फाइव। टोटल कितना होगा, total parts of apple, total कितना होगा, फाइव बाई फाइव, मतलब पांच एप्पल के हिस्से किए गए थे जिनमें से पांच हैं, लेकिन पांच में से तीन खा लिए किसने, रितु ने। तो यहां पे लिखेंगे हम part of apple eaten by her brother Somu. तो सोमू जो है वो कितना खाएगा, वो आ जाएगा five by five minus three by five. Five by five की जगह आप वन भी ले सकते हैं, तब भी आंसर सेम आएगा कि टोटल एप्पल जो है वो कितना है वन, तो उसमें से भी आप माइनस करेंगे थ्री बाई फाइव को तब भी आपका आंसर टू बाई फाइव ही आएगा। यहां पे मैंने आपको समझा दिया कि फाइव में, थ्री बाई फाइव का मीनिंग क्या है। मीनिंग है इसका कि टोटल पार्ट्स हैं फाइव, फाइव में से थ्री खाए हैं रितु ने, तो सोमू का निकालने के लिए टोटल में से माइनस करेंगे थ्री बाई फाइव को। नीचे जब सेम हो, मैंने आपको पहले भी बताया था, तो एलसीएम लेने की जरूरत नहीं है, यही एलसीएम है। फाइव में से थ्री को माइनस कर दीजिए, टू बाई फाइव, तो सोमू ने खाए हैं टू बाई फाइव। फिर हमसे क्वेश्चन किया गया who had the larger share, किसका शेयर ज्यादा था, थ्री बाई फाइव ज्यादा है या टू बाई फाइव ज्यादा है। इनका डिनोमिनेटर सेम है तो डायरेक्ट आप ऊपर वाले को देख के इसको बता सकते हैं कौन छोटा है कौन बड़ा है। ठीक है, तो थ्री बाई फाइव ज्यादा है तो हम यहां पे लिखेंगे Ritu had larger share, Ritu had larger share. ठीक है, रितु का शेयर जो है वो ज्यादा था। अब हमसे पूछा गया बाय how much, कितना ज्यादा है, तो कितना ज्यादा निकालने के लिए बड़े में से छोटे को घटा देंगे, तो हम यहां पे लिखेंगे, अ, three by five minus two by five, तो माइनस करेंगे तो कितना आ जाएगा वन बाई फाइव। तो हम यहां लिखेंगे Ritu had one by five part more than Somu. तो रितु के पास जो है सोमू से वन बाई फाइव पार्ट्स ज्यादा हैं। ठीक है, नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है एट्थ, इसमें है Michelle finished colouring a picture in seven by twelve hours. Michelle जो है वो क्या करती है, एक पिक्चर को कलर करती है और उसको फिनिश कर देती है सेवन बाई ट्वेल्व आवर्स में। Vaibhav finished colouring the same picture in three by four hours, और वैभव जो है उसी पिक्चर को कलर करने में लेता है three by four hours. Who work longer, कौन ज्यादा काम करता है, किसने ज्यादा समय तक काम किया, ये हमें इस क्वेश्चन में बताना है। तो सबसे पहले हम इनको कंपेयर करेंगे। तो कंपेयर करने से पहले लिखते हैं टाइम टेकन बाय मिशेल, उसने कितना समय लिया, सेवन बाई ट्वेल्व आवर्स। फिर हम लिखेंगे टाइम टेकन बाय वैभव, वैभव ने कितना टाइम लिया, थ्री बाई फोर आवर्स। ठीक है, अब इनमें से कौन ज्यादा है, कंपेयर के लिए मैंने आपको बताया था डिनोमिनेटर सेम करना चाहिए, करना पड़ेगा, और वो एलसीएम लेके हम कर सकते हैं। कंपैरिजन कंपैरिजन करते हैं, पहले हम लिखते हैं सेवन बाई ट्वेल्व, फिर हम लिखते हैं थ्री बाई फोर। अब इनका एलसीएम आएगा ट्वेल्व। अब ट्वेल्व की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, वन पे, तो वन सेवन जा सेवन। फोर की टेबल में ट्वेल्व कितने पे आता है, थ्री पे, तो थ्री थ्री जा नाइन। अब कौन बड़ा दोनों में से, नाइन बड़ा है, तो ये वाली स्टेटमेंट ज्यादा बड़ी है, तो थ्री बाई फोर ज्यादा बड़ा है। थ्री बाई फोर किसके लिए है, वैभव के लिए, तो हम यहां पे लिखेंगे वैभव, सॉरी वैभव,
H E V.
वैभव, जैसा क्वेश्चन था वैसे आंसर देंगे, वर्क लॉन्गर, लॉन्गर, ठीक है। फिर पूछा गया by what fraction was it longer, कितना ज्यादा था, तो उसके लिए आप सेम इसी स्टेटमेंट को यहां लेंगे, सेवन बाई ट्वेल्व माइनस कर, सॉरी जो बड़ा है उसमें से छोटे को माइनस करना है। बड़ा आप देखो ये वाला है थ्री बाई फोर, तो इसमें से थ्री बाई फोर माइनस करेंगे सेवन बाई ट्वेल्व को, तो माइनस करने पे ट्वेल्व एलसीएम फोर की टेबल में ट्वेल्व थ्री पे, फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो थ्री थ्री जा नाइन, माइनस सेवन करेंगे तो टू बाई सॉरी ट्वेल्व और टू की टेबल में कैंसिल करेंगे तो टू सिक्स जा ट्वेल्व, तो ये आ जाएगा वन बाई सिक्स आवर्स, ठीक है। तो ये था आपका फाइनल लास्ट क्वेश्चन। तो बच्चों इस वीडियो में आपने कंप्लीट किया है एक्सरसाइज 2.1 को। ऐसे ही और नए नए वीडियोस आपके लिए आते रहेंगे, उसके लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके।